Hello friends, welcome back to my channel. मैं Sneha. आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे परमानेंट प्लांट बताने वाली हूँ जिनको आप अभी नर्सरी से ला सकते हैं और अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल से प्लांट होते हैं और पूरे साल ही अच्छे मतलब हमारे गार्डन में चलते हैं और सीजन सीजन में फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी करते हैं। कुछ प्लांट तो ऐसे हैं जो पूरे साल ही फ्लावरिंग करते हैं। तो बेगम बहार बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल सा प्लांट होता है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होता है और लगभग फरवरी से लेकर के अक्टूबर नवंबर तक इसमें फ्लावरिंग होती है। देखने में बड़ा ही प्यारा लगता है, इसके फूल बड़े बैंगनी कलर के फूल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। सैंडी सॉइल में आप इसको लगाइए, मतलब कि वेल ड्रेन सॉइल में आप इसको लगाते हैं तो ये प्लांट आपके गार्डन में बहुत अच्छे से चलता है। देखिए प्लांट कितनी अच्छी हेल्दी कंडीशन में है। तो इस समय अगर आप नया प्लांट ऐड करना चाहते हैं तो आप बेगम बहार ज़रूर लेकर आइए, बहुत ही ब्यूटीफुल सा प्लांट होता है। तो इसको आप इस समय ऐड कर सकते हैं। और ये जो अभी टाइम है फ्लावरिंग स्टेज पे, मतलब आप आने वाले हैं, आपके पुराने प्लांट है तो आप उनको प्रोन कर दीजिए और उसके बाद आप उनमें अच्छी खाद दीजिए तो वो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करना स्टार्ट कर देंगे। उसके बाद देखिए आप इस समय अगर ऐड करना चाहते हैं तो अपने गार्डन में अडेनियम भी ऐड कर सकते हैं। अडेनियम बहुत ही ब्यूटीफुल से प्लांट होता है और लगभग पूरे साल ही इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। आपने मेरे गार्डन में देखा होगा पूरे साल इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। तो एकदम फूल ज़्यादा नहीं आते, लेकिन पूरे साल एक दो फूल, एक दो फूल ऐसे आते रहते हैं। तो अगर आपके पास अडेनियम मतलब लेना है अगर आपको, तो अभी का जो टाइम है, फरवरी का टाइम है, बेस्ट टाइम है अडेनियम को ऐड करने का। इनका अब आप अभी इनकी रिपोर्टिंग कर सकते हैं, इनकी प्रूनिंग कर सकते हैं, इनको अपने गार्डन में इस समय ला सकते हैं। और अगर आपके पास है तो इस समय प्रूनिंग वगैरह अगर करनी है तो कर लीजिए, बहुत अच्छा बेस्ट टाइम है। फरवरी से मार्च तक का टाइम जो रहेगा काफ़ी अच्छा टाइम रहेगा। तो आप इस समय अडेनियम को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसमें आपको दो वेराइटी मिलेगी, सिंग हार्ड मतलब ग्राफ्टेड वाले और सिंपल जो नॉर्मल अडेनियम होते हैं। उसके बाद देखिए अगर आप लाना चाहते हैं तो इस समय हिबिस्कस के प्लांट ज़रूर अपने गार्डन में लेकर के आइए। हिबिस्कस यानी कि गुड़हल, गुड़हल बहुत ही सुंदर सा प्लांट होता है और लगभग पूरे साल ही फ्लावरिंग करता है। देसी वाले इसके विंटर में फ्लावरिंग नहीं करते हैं, लेकिन जो हाइब्रिड वाले होते हैं ये पूरे साल फ्लावरिंग करते हैं। तो अगर आप लाना चाहते हैं तो इस समय हाइब्रिड गुड़हल को अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं या फिर देसी भी ला सकते हैं। अभी तो समर में देसी भी बहुत अच्छे से खिलते हैं, समर रेनी सीजन में देसी गुड़हल भी बहुत अच्छे से चलते हैं। आप इस समय मैंडविला को अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा फूल होता है, बहुत ज़्यादा मतलब कलर भी इसमें कई सारे मिल जाते हैं। ये एक वाइन होती है जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर होती है और फरवरी से लेकर के पूरे अक्टूबर नवंबर तक इसमें फ्लावर आते हैं। तो आप इसको इस समय अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए, बहुत ज़्यादा खूबसूरत फूल होते हैं और मेरे गार्डन में आपने लास्ट ईयर देखा ही होगा कितनी ज़्यादा इसने फ्लावरिंग करी है तो आप इसको अपने गार्डन में इस समय ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आप एक जोरा ला सकते हैं। एक जोरा में भी आपको कई सारी वेराइटी मिल जाएगी, ड्वार्फ वेराइटी मिल जाएगी और टॉल वेराइटी भी मिल जाएगी, कलर बहुत सारे मिल जाएँगे। अभी तो येलो कलर भी आने लगा है जो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होता है और कटिंग से भी इजीली इस समय ये लग जाते हैं। तो आप कटिंग से भी अगर आपके पास है प्लांट तो आप एक प्लांट से कई प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो एक जोरा को भी आप इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इनको खाद फर्टिलाइज़र दे करके, अच्छे गुड़ाई करके, प्रूनिंग वगैरह करके आप इनको अच्छे से तैयार कर सकते हैं अगर आपके गार्डन में पुराने प्लांट हैं तो, नहीं तो आप न्यू अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए पेंटास, आप इस समय पेंटास को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। पूरे साल ये परमानेंट प्लांट है, पूरे साल फ्लावरिंग करता है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता है। तो आप इसको भी अपने गार्डन में इस समय ऐड कर सकते हैं। बहुत सारे मतलब चार प्रकार के इसके फूल होते हैं। ये देखिए एक टॉल वेराइटी का एक जोरा है, तो आप जो भी पसंद हो आप उसको ला सकते हैं। उसके बाद ये देखिए सिंगल पेटल चांदनी, आप इस समय चांदनी को भी ला सकते हैं, अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल सा प्लांट होता है, वाइट कलर के सुंदर सुंदर फूल होते हैं। इसमें आपको तीन चांदनी मिलेगी, एक डबल पेटल, एक सिंगल पेटल और एक ड्वार्फ वैरायटी की चांदनी जिसे मिनी चांदनी बोलते हैं। उसका बोनसाई भी बहुत अच्छा बनता है। तो आप इस समय चांदनी में भी जो वेराइटी आपको पसंद हो आप ला करके ऐड कर सकते हैं। क्या होता है, जो रेनी सीजन होता है और ये फरवरी का मंथ होता है, फरवरी के मंथ में कोई भी प्लांट आप अपने गार्डन में ला करके रिपोर्ट कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा मौसम होता है, तो उस समय आप न्यू प्लांट अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। तो इस समय आप चांदनी को भी अपने गार्डन में ला सकते हैं। ये देखिए मिनिएचर वेराइटी की हिबिस्कस है। आप हिबिस्कस की कोई भी वेराइटी इस समय ला सकते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल से। ये देखिए हमारा पर्पल हिबिस्कस है जो बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। तो हिबिस्कस में बहुत सारी वेराइटी आती हैं, आप जो भी पसंद हो आपको आप उसको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और इजली कटिंग से भी इनको लगा सकते हैं। आप इस समय चंपा के प्लांट ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में। आप चंपा भी ला सकते हैं, नाग चंपा भी ला सकते हैं, या फिर इनको आप कटिंग से भी इस समय ग्रो कर सकते हैं। तो जो पसंद हो आपको प्लांट आप इनको ला सकते हैं अपने गार्डन में। बहुत ब्यूटीफुल से फ्लावर इनमें होते हैं। और नाग चंपा का जो प्लांट है पूरे साल फ्लावरिंग करता है। मैं आपको अभी भी अपने गार्डन में दिखा दूंगी, पूरे मतलब साल ही ये फ्लावरिंग करता है बिल्कुल। तो अभी भी बहुत सारे फूल आए हुए, मुझे उनके प्रून भी करना है, लेकिन अभी मैंने नहीं किया है। और पूरे साल फूल देने वाले प्लांट हैं। चंपा की फ्लावरिंग विंटर में थोड़ी सी कम हो जाती है, लेकिन नाग चंपा में पूरे विंटर में भी फूल आते रहते हैं। तो आप इनको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए। अगर आपके गार्डन में स्पेस है, थोड़ा बड़े कंटेनर में लगा देंगे तो ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। तो इस समय का जो टाइम है बेस्ट है इनको लाने का। तो आप अपने गार्डन में परमानेंट प्लांट ऐड कर सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होते हैं।
और कलर तो कई सारे मतलब जो चंपा में आते हैं, रेड है, पिंक है और येलो, वाइट, इस तरह से कलर आते हैं। नाग चंपा में आपको सिर्फ वाइट कलर ही मिलेगा, तो आप उसको ला सकते हैं। इस समय आप अलमंडा भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ये देखिए अलमंडा में भी दो तीन वैरायटी आती है जो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होती है। ये बेल वाला है यानी कि वाइन वाला है और इसमें आपको डॉर्फ वैरायटी वाला अलमंडा भी मिल जाएगा जो कि देखने में बड़े ही प्यारे लगते हैं। तो आप इस समय इनको भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत फूल होते हैं। और ये देखिए पिंक कलर है, थोड़ा पर्पलिश सा कलर है, एक येलो कलर होता है, वाइट कलर का भी होता है और येलो कलर कलर में ड्वार्फ वैरायटी का भी एक जो सॉरी अलमंडा होता है। तो आप जो भी आपको पसंद हो आप ला सकते हैं। बहुत ज़्यादा खूबसूरत फूल होते हैं। अगर आपके पास पुराना प्लांट है तो आप उसको प्रूनिंग भी कर सकते हैं इस समय। ये देखिए डबल चांदनी, आप इसको भी इस समय ला सकते हैं। चांदनी की कोई सी भी वैरायटी आप इस समय ऐड कर सकते हैं। बहुत सुंदर से फूल होते हैं इसके। जैसे मोगरा के डबल पेटल के फ्लावर होते हैं वैसे इसको इसके होते हैं। इसमें सिर्फ खुशबू नहीं होती है, बहुत मतलब लाइट सी खुशबू होती है। और मोगरा में अच्छी मतलब बहुत ही प्यारी सी खुशबू होती है, लेकिन इसके फूल देखने में बड़े ही प्यारे लगते हैं। तो इस समय अगर आपके पास प्लांट है तो प्रूनिंग वगैरह कर लीजिए, और नहीं है तो आप नया प्लांट अपने गार्डन में इस समय ऐड कर सकते हैं। इसका बहुत ही खूबसूरत सा फूल देने वाला पौधा है। पूरे रेनी सीजन ये फूल देगा, पूरे समर आपके गार्डन में ये फूल देगा अच्छे से। तो इस समय आप ऐड कर सकते हैं। इस समय आप मोगरा को भी अपने गार्डन में ला सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा अच्छे फूल देने वाले प्लांट होते हैं। इस समय आप कनेर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। कनेर में आपको सिंगल मतलब कि देसी वैरायटी की मिल जाएंगे जो येलो कलर के फूल आते हैं। हाइब्रिड में आपको कई सारे कलर मिल जाएंगे, रेड है, पिंक है, वाइट है और लाइट क्रीम कलर का है। तो आप कोई सब अपने गार्डन में इस समय ला सकते हैं और ऐड कर सकते हैं। तो बहुत ही ब्यूटीफुल से प्लांट होते हैं, आप इनको अपने गार्डन में ज़रूर लगाइए। और फरवरी का टाइम अभी काफ़ी अच्छा टाइम है, तो आप इनको अपने गार्डन में इस समय ला करके ऐड कर सकते हैं। प्यारे लगते हैं। ये देखिए ड्वार्फ अलमंडा है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। तो इस समय आप इसको भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता है। देखिए कितने सुंदर सुंदर इसके फ्लावर होते हैं और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत प्लांट होता है। बस आपको चालीस से पचास रुपये में ये प्लांट मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा सुंदर होता है। आप इसको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल सा लुक देता है। तो बस कंपोस्ट वगैरह इसको आप अच्छे से देते रहिए। कंपोस्ट बोन मिल इसको बहुत पसंद है, क्योंकि फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र इसको पसंद है, तो आप इसको इस तरह से फर्टिलाइज़र देंगे। अगर आपके पास प्लांट है तो अभी प्रूनिंग वगैरह कर दीजिए, बहुत अच्छे से चलेगा। तो ये देखिए देसी हिबिस्कस है, आप इस समय देसी हिबिस्कस भी ला सकते हैं। बहुत सुंदर सुंदर फूल आते हैं और पूरे समर बिल्कुल फूलों से भरे रहते हैं। इस समय आप टिकोमा ला सकते हैं। टिकोमा में बहुत सुंदर मतलब कई सारी वेराइटी अब तो मिलने लगी हैं। और मेरे पास जो है ऑरेंज कलर का टिकोमा है जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। तो इस समय आप इसको भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत अच्छा बेस्ट टाइम है। कटिंग तो इसकी रेनी सीजन में ज़्यादा अच्छी चलती है मुझसे, अभी तो कटिंग फ़िलहाल थोड़ी सी <laughs> नहीं चल पाती है। मैं वैसे ज़्यादातर फरवरी में बहुत कम कटिंग लगाती हूँ पर रेनी सीज़न में इसकी कटिंग बहुत आसानी से चल जाती है। मैंने बहुत सारे इसके प्लांट तैयार किए हैं। ये देखिए, इसकी मैंने प्रूनिंग कर दी थी तो प्रूनिंग के बाद ये काफ़ी अच्छा हो गया है अभी। उसके बाद आप मैक्सिकन पिटूनिया ला सकते हैं। समर में बहुत अच्छा मतलब बेस्ट जो हार्डी प्लांट होता है, पूरे मतलब कि 40-45 डिग्री टेम्परेचर को भी ये झेल लेता है और इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग करता है, इतने ज़्यादा खूबसूरत इसके फूल होते हैं। इसमें दो तीन कलर होते हैं, वाइट, पिंक और पर्पल, तीन कलर के होते हैं, तीनों ही काफ़ी खूबसूरत होते हैं। तो आप कोई सा भी ला सकते हैं। देखिए वेराइटी में दो वेराइटी होती है, ये टॉल वाली है और जो मैंने पहले दिखाया है वो ड्वार्फ वाली वेराइटी है। तो ड्वार्फ वाली ज़्यादा सुंदर लगती है देखने में। अगर आपके पास ज़्यादा स्पेस है तो आप टॉल वाली भी लगा सकते हैं। आप इस समय रोज़ को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। आप देसी रोज़ ला सकते हैं। ये देखिए हमारा देसी रोज़ है और हाइब्रिड भी अभी फरवरी में ला करके ऐड कर सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। तो इस समय आप रोज़ को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर भी मैंने एक कटिंग लगाई थी, ये भी ग्रो हो गई है। तो कटिंग से भी इजीली ग्रो हो जाता है देसी रोज़ हमारा। तो इस समय आप रोज़ को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो इसके बाद देखिए ये एक लीफी प्लांट है, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट है। एक लीफा बोलते हैं इसको और बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता है। आप इसको भी इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा सुंदर होता है। आप इसको कटिंग से भी बहुत ईजिली ग्रो कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लुक देता है आपके गार्डन को। जैसे हमारे कोलियस होते हैं तो कोलियस की तरह ये भी आपके गार्डन में बहुत ज़्यादा सुंदरता लाता है। तो आप इसको भी इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। छोटी छोटी खूबसूरत से इसके छोटे पत्ते तो नहीं होते, बड़े बड़े से होते हैं थोड़ा पत्ते, मतलब छोटे छोटे प्लांट अगर आप इसको ड्वार्फ में रखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो इस समय आप इनको भी ऐड कर सकते हैं। इस समय आप पर्सलेन और पोर्चुलाका भी ला सकते हैं। और ये देखिए हमारा टिकोमा का प्लांट है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। इस समय आप पर्सलेन और पोर्चुलाका को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। और इस समय आप कोलियस को भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए। कोलियस बहुत ही सुंदर से प्लांट होता है, बिल्कुल न्यू लुक देता है आपके गार्डन को। पत्तियाँ इतनी ज़्यादा खूबसूरत होती है कि इनको आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाइए। तो इस तरह से आप अपने गार्डन में इनको ऐड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा सुंदर से प्लांट होते हैं। अभी आप हाइब्रिड विनका ला सकते हैं। देखिए कितने ज़्यादा सुंदर इनके फ्लावर और प्लांट होते हैं। तो आप हाइब्रिड विनका को ज़रूर अपने गार्डन में समर में लगाइए। ये जो प्लांट है मेरे सारे सीड से ग्रो हुए प्लांट हैं और आप सीड से भी इस समय ग्रो करके इनको अपने घर में अच्छे से तैयार कर सकते हैं। जब हम अपने घर में तैयार करते हैं तो और ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो आप इस समय हाइब्रिड विनका को ज़रूर ऐड करिए अपने गार्डन में, या तो फिर आप इनको सीड्स या कटिंग से भी लगा सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने कुछ कटिंग लगाई है जो सारी मेरी ग्रो हो गई हैं। तो इस समय आप इनको कटिंग से लगा सकते हैं। तो इस समय आप वेडेलिया के प्लांट को भी ला सकते हैं। इसमें छोटे छोटे येलो कलर के फ्लावर आते हैं और पूरे समर ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत फूल होते हैं इसके। तो आप इस समय इसको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं।